life after death तो फरेंड़्स आजा हम ये जानेगे क्या death के बाद कौनसी लाइफ होती है या फिर कुई life होती भी है या नहीं दो फरेंगे क्यों मरने के बाद हमारे कौनसे evidence कितने time टक valid होते कितने time टक सही रहते है। तो आज इन्हीं इंट्रेस्टिंग बातों के बारे में जानेंगे और और भी वह सारी बाते करेंगे सो हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है शोबित गोस्वामी और आप देख रहा है वर मिस्टीरियस उनिवर्स चैनल तो यार आपको एक बात बतादू कि मरने के बाद हमारी बोडी कम से कम 10 मिनट तक हमारे अंदर ही जाती है और जब वहाँ से जाती है ना तो हमारी बोडी के बोन्स जो टीथ ये सारे करीब 8 से 12 गंटे तक ठीक रहते हैं अप जाते हैं जाता है तीन से 16 बाहन ke बाद हें इन सारे सारे खतम्स होजाते है दोस्तों मरने के बाद हम सब्सक्राण के हुद आप सきた रड़ चीजे क्षेब रिकते हैं तो फ्रेंट्स माना जाता है आगर जो अच्छे काम करते हैं तो स्वर्ग में जगें मिलती है लोगोते वह बहुत अच्छे काम करते हैं जो वह वह जा पाते हैं और दोस्तों हम इस लाइफ में आगर आया है तो हमें काफी ठीक हो काफी अच्छे काम करने चाहिए तब ही हम हेवन में जाएंगे तो दोस्तों जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते है वैसी स्वर्ग के बाद एक नर्क भी होता है है जहां पर जो आपने जीव होते हम हुमन होत सब्सक्राइब तो हम आगे बात करते मरने के बास दोस्तों जाते हैं तो दोस्तों कहा जाते हैं कि मरने के Бाद 13 दिनों तक हमारी वोडी की जो डोढ़ी होती है और व करके नहीं legitimately जाति हैं तक वह सब्सक्राइब हमारे आज इस पास हमारी फिर उसी थाँकत में आ जाता है लेकिन उसके बात जाने के जाने की ने बहुत जादा प्यार करते हैं और उनका कोई अंतिम संस्कार करने वाला नहीं होता है तो वहीं पे रह जाती है तो दोस्तों वहां पर रहने की वजए से उनकी स्पिरिट जो होते हैं वहां से इतनी ज़्यादा जूट जाते हैं कि वह उसी घर में रहने लग जाती है जिसे कुछ लोग भूता घर भी कहते हैं तो फ्रेंड्स कुछ यही सारी बात इती है अगर आपको मेरी वीडियो अच् झाल